दोस्तों एक बार सच्चे दिल से कमेंट सेक्षन में जय बाला जी सरकार अवस से लिख देना एक बार लिख कर देखना मित्रो अगर किस्मत ना बदल गई तब जाकर कहना क्योंकि मित्रो आपके जीवन पर जो कृपा हुई है वो सुयम बाला जी की हुई है आप लोग अभी के ग्रहन चत्र आपकी किस्मत आपको साथ नहीं दे रही थी जितनी आप मेहनत करते थे जो सोच कर आप लोग मेहनत करते थे उसका लाब अगर आप लोगों को आधा मिल जाता तो आप लोगों के जीवन के संकट खत्म हो जाते लेकिन आपकी रासी जो सिंग है सिंग रासी आपको सता रही थे आप लोग जो है ज्यादा सताय जा रहे थे आपके रासी का जो तत्व है वो अगनी तत्व है वही तत्व आपको सता रहा है अगनी चाह रहा है आप अगनी की तरह तडफें अगनी की तरह जलें अगनी की तरह मेहनत करें तब जाकर आप लोगों को सफलत अगर आप लोगों को मिल जाता तो आप अपने जीवन में सारी सुख सुविदावों को हासिल कर लेते जीवन के सारे संकत खत्म कर देते क्योंकि आप लोग इतने महनती होते ही है आप बहुत महनत करते हैं लेकिन सफलता नहीं मिलती है आपका रासी सिंग है सिंग मतलब होता है सेर आप बहुत हिम्मती होते हैं अपने काम के प्रती बहुत ही एक्ट्यू रहते हैं काम को बहुत ही लगन से करते हैं लेकिन लगन से काम कर रहते लेकिन सफलता नहीं मिल लही थे इसलिए बस यही देउता आपके रासी पर प्रसन्न हुए हैं सोयमबालादी प्रसन्न हुए हैं और ये दिवता जब भी आपके रासी पर चमतकार करते हैं तो बहुत भयंकर चमतकार करते हैं और ये चमतकार आप लोगों को आने वाले तीन दिनों के अंदर देखने को मिलेगा यही वो तीन दिन होगे जिसमें आपके रासी पर कुछ भयंकर लाब होने वाला है आपके जीवन में कुछ बड़ा लाब होने वाला है क्योंकि मात्र यही सहारा सिंगरास वाले लोगों के लिए बचे हैं सोयमबाला जी सरकार ही आपके रासी को देख सकते हैं आप लोगों के जीवन को संकटों से मुप्त कराब सकते हैं क्योंकि आपका जीवन जो है संघर्षों से बहुत ही आपको परेशान कर रहा था आप लोगों को बहुत ही संकट दे रहा था आप जो मेहनत करते थे उसका भी रिजल्ट क्या आप लोगों को देखने को मिल रहा था आप लोग हमें कमेंट करके बताएं आप जिन लोगों की मदद कर दे रहे थे वही व्यक्ति आपको क्या मदद कर रहा था आप जिन को आगे बढ़ा दिया वो व्यक्ति क्या आपको याद कर रहा है नहीं याद कर रहा होगा आपको वही व्यक्ति धोखा दे रहा होगा लेकिन मित्रो आपके रासी पर सोयम बाला जी सरकार की कृपा हुई है और ये आप लोगों को आने वाले तीन दिनों के अंदर आपके सोयम आखोंसे आपको दिखायेंगे चमतकार जो करेंगे सोयम आप अपने आखोंसे देखेंगे लेकिन मित्रो एक गलती मत करना जो वो गलती है वीडियो को काट पीट कर मत देखना एक एक सब्द आप लोगों को सुन लेना है क्योंकि सोयम बाला जी सरकार के एक एक सब्द आपके जीवन के संकटों को मुक्त करने से रिलेटेड है जीवन को आगे बढ़ाने से रिलेटेड है क्योंकि हर एक सब्द में आपके जीवन से रिलेटेड कोई न कोई रहस्य चुपा हुआ है इसलिए आप लोगों से रिक्वेस्ट करते हैं हाथ जोड़कर वीडियो को संपूर देख लेना सुन लेना फिर देख लेना अपने आखों से तीन दिनों के अंदर अगर चमतकार ना हुआ तब जाकर कहना और ये बात हमारी आप लोग इस्टाम पेपर बल लिख लो तीन दि वीडियो को कार पीड़ कर देखोंगे फिर लाभ नहीं होने वाला है। इसलिए मित्रों आप लोगों से रिक्वेस्ट करते हैं अगर आपके पास समय अभी है तो अभी देख लो अगर अभी समय नहीं है आपके पास तो कुछ देर के बाद देख लेना लेकिन देखना किसे आपके रासी पर चमतकार होता है आप लोगों के जीवन के संकट कैसे खत्म होते हैं क्योंकि आपके रासी पर पिछले 30 सालों से कोई बड़ा लाभ नहीं हुआ कोई भैंकर आपके रासी पर चमतकार नहीं हुआ आप जितनी मेहनत कर दे रहे थे जितना आप लोग काम कर रहे थे जिस हिसाब से जो सोच कर काम कर रहे थे जितना आप लोग सपना सजाए हुए थे वो सपना पूरा नहीं हो पा रहा था क्योंकि मित्रों आपके रासी के जो मालिक सूर्य भगवान थे वो आपके इच्छा उनसार आपको फल नहीं दे पा रहे थे आप फल क्यों नही दे पा रहे थे क्योंकि मित्रो आपका रासी जो है सिंग है सिंग रासी के अंदर थोड़ा घमंड होता है वीडियो को काट पीट कर मत देखना बातों को सुन लेना फिर देखना तीन दिनों के अंदर कैसे आपके रासी परचमतकार होता है सबसे पहले आप समझ लीजिए सबके अंदर एक घमंड होता है यह बच्पन से होता है जो सच है वो सब आज आपको बताउंगा सब मतले होता है से किसी की आगे डबना किसी के आगे जुक कर चलना किए 추가 दोड़ा मेंए रहकर कामकरना और किसी का दाट खाना आप लोगों को पसंद नहीं होता है आप लाइन में हो जहां पर काम करें वहां पर कोई आपको दबाव न डाले आप किसी के अंडर में रहकर नौकरी करना पसंद नहीं करते हैं किसी के दबाव में रहकर कोई काम करना पसंद नहीं करते हैं यही कारण है सिंग रासी के जो ब्यक्ति होते हैं इनके अंदर एक घमंड ह होता है कि आप किसी के आगे जुकते नहीं हैं किसी के आगे दबते नहीं हैं किसी के अंडर में राकर काम करना पसंद नहीं करते हैं यही कारण है आप लोगों को थोड़ा परेशानी भी देखने को मिलती हैं कभी-कभी आपको अपने रिस्तों में धोखा मिल जाता है क्योंक के अंदर ये कमी है इस कमी को थोड़ा सिधारना है क्योंकि किसी ना किसी के आगे आपको जुकना पड़ेगा लेकिन आप लोग जुकते नहीं है लेकिन उसके सासर आपके रासी पर जो आपकी रच्छा कर रहे हैं वो सूरी भगवान कर रहे हैं आप अगर किसी से रूट जा ठोकर खाएं लेकिन आप ठोकर खाके फिर समल जाते हैं क्योंकि आपके रासी के जो मालिक बनकर बैठे हुए हैं वो सूरी भगवान है। मालिक जो है सूरी भगवान हैं अब जब अगनी तत्व बीच में हैं सिंग रासी का जो चिन सेर है ये सबसे नंबर वन पहले इस्थान पर है दूसरे इस्थान पर है आपका तत्व है वो है अगनी और तीसरे नंबर पर जो आपके रच्छा कर रहे हैं वो सूरी भगवान है अब सबसे पहले आप लोगों को दो लोगों से जीतना है सबसे पहले आपकी राशी सिंग है आपको कहीं जुकना नहीं है किसी के आगे किसी के अंडर में रहकर काम करना नहीं है अब आप जो करेंगे तो अपने दम पर करेंगे जब आप अकिले दम पर कुछ करने का प्रयास करेंगे, कुछ बड़ा करने का प्लान करेंगे, तो इसमें आप लोगों को परिशानी ज्यादा देकिनों को मिलेगे, किसी का सपोर्ट नहीं मिलेगा, कोई धोखा दे रहा है, कहीं आप सफलता पाने वाले होंगे, लेकिन मित् आपके खास मित्र की जरूरती और आपका खास रिस्तेदार की जरूरती, उस वक्त से अगर आपको आपका खास मित्र या फिर आपका खास रिस्तेदार उस दिन थोड़ा हाथ लगा देता, तो आप अपने जीवन में आगे निकल जाते हैं, अपने किरियर में सफलता पा ज गाते उसमेंज से तूट सकता था वह अपने जीवन से तूट सकता है था लेकिन सिंह राशी के विक्तियों के अंदर खुबी जो है वह जुकेंग नहीं किसी के आगे चाहे जितनी परिशानिया आजाए अपने आप ही पैरों के दम पर खड़े होने का प्लान करते हैं महिनत बहुत करते हैं जब तक इह सफलता नहीं मिलती है तब तक महिनत करते रहते हैं सफलता के पीछे भागते रहते हैं हालां कि आप लोगों को कभी-कभी महिनत करने के बावजूद भी सफलता नहीं मिलती है उसका कारण में तो यही है आपका रासी सिंग सिंग मतलब होता है सेर सबसे पहले आप लोगों को बड़ी-बड़ी परेशानिया दिये जाएंगी बड़े-बड़े संकर दिये जाएंगी जनिस्तों आप लोगों के टूटना जाएगी आपका प्यार आपका आपको साथ नहीं देगा आपका जो पती होगा आपका कहना नहीं मानेगा शिंग रास वाले बिक्तियों को चारो तरब से परेसानिया मिलती हैं और ये परेसानिया जब मिलती हैं लेकिन जब अब इन परेसानियों से आप जूज जाएंगे इन परेशानियों को आप संतुष्ट कर देंगे क्योंकि अगनी आपका तत्व है अगनी चाहता है आपको चारो तरफ से संकट दे चारो तरफ से परेशानी दे ये प्लान बनाकर अगनी तत्व आपका बैठा हुआ अगनी तो चाहता है आप अगनी की तरह तरफे अगनी की तरह चले लेकिन सफलता आपको ना मिले लेकिन जब आप अगनी की तरह तरफ लेते हैं अगनी की तरह जल लेते हैं अपने आप में सारे संकटों से खेल जाते हैं फिर भी आप हार नहीं मानते हैं तब आपके रच्छक जो है सूरी भगवान है उनके पास आपको भेज दिया जाता है और जैसे ही आपको सूरी भगवान के पाफ भेज आ जाता है तुरंत सूरी भगवान आपके जीवन में और तालिस भंटों के भीतर तीन दिनों के भीतर आपके राशी पर चमतकार कर देत तुरंत आपके जिवन के सारे संकत्र खत्म हो जाएंगे आप जहां जाएंगे जिस लाइन में आप तैयारी कर रहेते नोकरी की तलाज कर रहेते नोकरी नहीं लग पा रहेते उस लाइन में आपको तुरंत नोकरी मिल जाएगी बिजनेस आप कर रहेते बिजनेस में आपको स सपलता मिर जाएगी सूरी भगवान आपके घर के मालिक बैठे हुएं आपके घर के सदस्य हैं आप सदस्य मानिए सूरी भगवान को आपकी रच्छा कर रहे हैं वो सूरी भगवान हैं परेसानी आपको देखने को बहुत मिलेंगी लेकिन कोई अगर आपको नीचे गिराने क जब कोसित करेगा, नीचे गिराने का प्रयास करेगा, तब आपको नीचे गिरने नहीं देंगे, आपकी बेजती उस जगा पर नहीं होने देंगे, क्योंकि आपके घर के ही सदसी, अगर आपकी बेजती हो जाएगी, तो उनकी भी बेजती हो जाएगी, इसलिए आपको नीच के लिए पहुंसारे लोग साजी से रचते रहते हैं लेकिन आप लोगों को नीचे गिरा नहीं पाते हैं क्योंकि आपके रासी सफलता देंगे तो बहुत बड़ी सफलता देंगे आप अपने किरियर में अपने बिजनेस में सबसे बड़े पद पर आप जाएंगे आप अगर नोकरी की तलास कर रहे थे बड़े लेबल की तो सबसे बड़े अधिकारी बनकर लोटेंगे आपके एरिया में उतना बड़ा क आपके किस्मत को बदलते हैं उनके ही हाथ में आपकी रासी का पूरा काम आ जाता है और वही फिर आपके रासी के और आपके घर के मालिक होते हैं और वो जब अपने घर का ही मालिक कोई सदस्य हो और वही आपको सफलता देने बैठे तो वो कोई छोटी मोटी सफलता नहीं देगा क्योंकि वो आपका सगा मित्रों का सगा भाई है तो आप लोगों को बहुत बड़ी सफलता देगा यही कारण है आप लोगों को सफलता जब मिलती है तो बहुत बड़ी मिलती है लेकिन आप लोग इस बात को आप लोग कान खोल कर सुनो, आप लोगों को सफलता आसानी से नहीं मिलेगी, आप महिनत करेंगे तभी सफलता मिलेगी, कभी-कभी आपके ग्रहनचत्र अच्छे होते हैं, आप महिनत करते हैं तो सिंगरास वाले ब्रक्ति, कभी-कभी आसानी से नोकरी पा जाते हैं आसानी से अपने बिजनेश व्यापार को अच्छी लेबल पर पहुंचा देते हैं लेकिन कभी-कभी कुछ बेक्षियों को हो यही सफलता मिलती है आसानी से लेकिन 90% लोगों को थोड़ा परिशानिया देखने को मिलता है 10% बेक्तियों में वही बेक्तियों हैं जो आसानी से सफलता पा जाते हैं वो लोग कह रहे होगे कि हम तो बहुत आसानी से सफलता पा गए और हम बहुत ही खुस हैं अपने जिवन में सब कुछ अच्छा चलना तो वो 10% लोगों में वो लोग आ जाते हैं लेकिन 99% लोग अपने जीवन में संघर सो बहुत करते हैं सिंघरासवाले, परिसानियों से बहुत जूजते हैं, बहुत मिहनत करते हैं तब जाकर सफलता मिलती हैं, लेकिन वित्रों आप लोग टेंशन बत लेना, आप लोग अगर मिहनत किया हैं तो सफलता मिलेगी अवस्त सूर्य भगवान आपके रच्छक हैं आपके घर के मालिक सूर्य भगवान हैं इसलिए जब भी सफलता देंगे तो बहुत बड़ी देंगे हालाएं कि आप लोगों को सफलता लेट में मिलेगी आसानी से नहीं मिलती है तो कि अगनी तत्व बीज में बैठा है सूर्य को जल दें तांबे की लोटे से ये काम अगर आप लोग करेंगे तो सूर्य भगवान बहुती आसानी से प्रसंद हो जाती है उगते हुए सूर्य को जल देना है तांबे की लोटे से सुबह प्राता काल उठी कर ये काम आप लोग एक महिना करिए फिर देखिए आपके जिवन के सारे संकत कैसी मुटत होते हैं आपके घर के ही मालिक सूरी भगवान हैं ये समझ लीजिए इसलिए सूरी भगवान को आप लोग प्रसंद करिए और एक तरब से आप लोगों को बाला जी की करपा प्राप्त हुई है अब आपके केरियर में कुछ बड़ा बदलाओ देखिने को मिलेगा जैसे की जो जातक नौकरी की तलास कर रहे थे जो जातक पढ़ाई कर रहे थे नौकरी नहीं मिल पा रही थी कमपटिशन लेबल को देखते हुए महनत का डाला बहुत महनत किया लेकिन सफलता नहीं मिले उन लोगों को अब सफलता मिलने वाले है उनके केरियर में अब बहुत बड़ी सफलता मिलने वाले है नौकरी के छेत्र में बहुत बड़ा लाब होने वाला है बहुत भयंकर लाब होकर रहेगा सिंगरासिवालो इसलिए आप लोगों से रिक्वेस्ट करता हूँ एक बार सच्चे दिल से कमेंट सेक्षन में जै बाला जी सरकार आवस रिकना वीडियो को सेर कर देना सिंगरासिवालों के साथ जितना जानकारी आप लोगों को दूसरे लोगों को फैलाएंगे उतना बड़ा लाब होगा क्योंकि बाला जी की आप लोग कृपा दूसरे लोगों को दिलाएंगे दूसरे लोगों को बाला जी की जानकारी दिलाएंगे बाला जी की कृपा प्राप्त करवाएंगे इसलिए आप लोगों का लाब उतना ही बना जाएगा इसलिए मित्रो वीडियो को सेर करना जितने भी आपके खास मित्र हैं जो कि सिंग रासे वाले बेखती हैं लेकिन वित्रों आने वाले में जो समय होगा इसमें आप लोगों को कुछ वारी पर से यम रखना है और थोड़ा सा साउधारी बरतना है हर जगा आप लोग जिद करते हैं इसलिए आप लोगों को थोड़ा परिशानी ज्यादा देखने हो की मिलती है जहां पर आप जिद नहीं करने वाले होते हैं वहां पर भी जिद कर देते हैं जहां पर आपका बनता हुआ काम कभी कभी बिगर जाता है आपकी नोकरी चूर जाती है कभी कभी क्योंकि आप अलग टाइप के इंसान होते हैं आप चाहते हैं किसी के अंडर ना रहा, किसी के अंडर में राकर, जुकर या पिनना चलें, ऐसा आप मत करीए, चलिये मत, लेकिन थोड़ा सा साउधानी, थोड़ा सा सयम आप लोगों को रखना चाहिए, हालांकि आप लोगों को सफलता जब मिलती है, तो बहुत बड़ी मिल झाला हुआ झाला हुआ